एवरीवन, जय हिंद स्टूडेंट्स। आई होप आप सब जो हैं अच्छे हैं और अपने नेक्स्ट टारगेट की तरफ जो है अब आप चलना शुरू कर चुके हैं। मैं हमेशा अपने सेशंस के अंदर एक ही बात कॉमन बोलता हूं, बहुत एम्फोसाइज करके बोलता हूं। आप मेरे जितने भी पुराने सेशंस उठा के देखेंगे उसमें मैं हमेशा एक कॉमन बात बोलता हूं, दैट इज कि सिलेक्शन जो होता है, सिलेक्शन का मतलब होता है मेरिट इन जो हो, स्टूडेंट्स का होना। जैसे मेरिट लिस्ट बनती है after clearing all the stages, उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट होता है उसके अंदर आपकी जो uh, नाम है, आपका जो रोल नंबर है वो आए तब मजा आता है, तब जाके जो है जिसे कहते हैं कि दुनिया बदलती है तभी बदलती है। और कोई भी एस्पिरेंट है, चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है, एसएससी, बैंकिंग, यूपीएससी, डिफेंस की, उस बच्चे को हमेशा अपने माइंडसेट के अंदर ये सोचना चाहिए, ये आ, इसके ऊपर एम्फसाइज करना चाहिए कि अगर मैं तैयारी कर रहा हूं तो सिर्फ एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहा कि हाँ चलो मेरा AFCAT का एग्जाम है, एग्जाम क्रैक कर लूंगा तो मेरी जिंदगी बदल जाएगी। उस डिफेंस एस्पिरेंट को from the very first day should work for the process जिससे वो मेरिट इन हो पाएगा। और मेरिट इन होने के लिए जो पहला स्टेज होता है वो सिर्फ रिटन एग्जाम होता है। आगे प्रोसेस होती है एसएसबी की, मेडिकल की, वो सब उसको क्वालिफाई करना चाहिए। करना आ, मतलब वो तो चलो आगे की प्रोसेस है, लेकिन उसके बारे में सोचना और उसके लिए काम करना वो आपको डे वन से करना चाहिए। और ये मेरा कर्तव्य है कि मैं आप सभी को ये इंपॉर्टेंस दिखाऊं कि बच्चे AFCAT का एग्जाम तो आपके सामने आएगा, समय पे आएगा, इतनी वैकेंसीज के साथ आएगा, ये एग्जाम का पैटर्न होगा, लेकिन उस एग्जाम में कितना आपको स्कोर करना है, उस एग्जाम को स्कोर उतना करने के लिए कितने महीने की तैयारी करनी है, और साथ ही साथ उसके उस तैयारी में सिर्फ एग्जाम तैयारी नहीं करनी, उसके साथ पर्सनालिटी ग्रूमिंग भी करनी है, उसके साथ अपना फिजिकल और मेंटल जो हेल्थ है उसको भी बरकरार रखना है, है ना। तो ये सारी बातें जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है अभी आपको समझना, क्योंकि अभी आपका AFCAT का एग्जाम भी होके हटा है, अभी students are waiting for their result, पर आई डोंट नो इस बार इतना रिजल्ट लेट क्यों हुआ, बहुत गलत चीज है, लेकिन आप जो है तो वो एक्सेप्ट करना पड़ेगा। बट अब जो नए बच्चे हैं AFCAT 1 2025 वाले, क्या उनको कंफर्म है कि वो एलिजिबल है अपने नेक्स्ट अटेम्प्ट को देने के लिए? उनको ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो समझनी है, उसी के ऊपर मैं बात करूंगा। आई इंश्योर कि आपको इस वीडियो के बाद डाउट नहीं रहेगा, एंड ज्यादा डाउट रहने भी नहीं चाहिए, क्योंकि डाउट रहता है तो क्लैरिटी नहीं आएगी, क्लैरिटी नहीं आएगी तो फिर काम क्या करोगे, है ना। चलिए तो बात करते हैं इसी के ऊपर। इसी सेशन को मेक श्योर कीजिएगा अपने दोस्तों तक, अपने भाइयों बहनों तक पहुंचा दीजिए, बिकॉज ये सेशन सिर्फ और सिर्फ मैं आप बच्चों के लिए ले रहा हूं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। Are you eligible?
ये चीज जानना जरूरी है, तभी जाके मेहनत करोगे यार, है ना। चलिए, तो बात ऐसी है कि AFCAT का बहुत कुछ क्लियर होता है। अब जो चीज होने वाली है उसके बारे में मैं पहले ही बता देता हूं, लेकिन कमी कहां रह जाती है, एक दो चीजों में रहती है जिससे आप रिग्रेट फील करते हो, वो भी मैं आपको बताता हूं। देखो, सबसे पहली बात है 2025 AFCAT आएगा, AFCAT 1 भी आएगा, AFCAT 2 भी आएगा। AFCAT air force common aptitude test, जिसके अंदर आप ऑफिसर बनते हैं मल्टीपल ब्रांचेस के अंदर, जैसे फ्लाइंग ब्रांच है, ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच है, जिसके अंदर दो शाखाएं आती हैं, एक टेक्निकल आता है, एक नॉन टेक्निकल आता है, एक वेपन सिस्टम ब्रांच भी नई ब्रांच है, इंट्रोड्यूस हुई है एयरफोर्स के अंदर। तो एयरफोर्स के अंदर अगर आप ऑफिसर बनना चाहते हैं तो AFCAT से बढ़िया एग्जाम कोई और नहीं है। इसमें प्रॉब्लम ये आ गई हाल फिलहाल के सालों के अंदर कि इसमें एसएससी इंट्रोड्यूस कर दिया, short service commission officer, permanent commission वाली जॉब थी, बट अब एसएससी जॉब है। I don't know 2025 AFCAT में क्या होने वाला है, लेकिन अभी जो फिलहाल है it is a SSC kind of a job, जिसमें आप 10 साल प्लस एक्सटेंडेड 4 साल और बढ़ा के 14 साल सर्विस दे सकते हैं। बट एक बच्चा, जो बच्चा आ, ये सोचता है कि मुझे सक्सेसफुल बनना है, जो सोचता है मुझे यूनिफॉर्म चाहिए, AFCAT is best option, one of the best option. Air force में जाने का मौका मिल रहा है, one of the best option. अलग लाइफस्टाइल इन लोगों का होता है। तो सबसे पहले वैकेंसीज की मैं बात कर लेता हूं। तो देखो जनरली कितना आता है, साढ़े ढाई सौ से लेके तीन सौ, तीन सौ चार, तीन सौ बीस, ऐसे ऐसे वैकेंसीज रहती है। तो ढाई सौ से लेके साढ़े तीन सौ तक की वैकेंसीज जो है आपको देखने को मिलती है। ये AFCAT पुरानी वैकेंसीज है और इससे ज्यादा बदलाव देखने को मिलता नहीं है, इतनी इतनी वैकेंसीज आपको देखने को मिलती है, है ना। ढाई सौ से साढ़े तीन सौ के अंदर अंदर वैकेंसीज होंगी, अलग-अलग ब्रांचेस के अंदर वैकेंसीज होंगी। एग्जाम डेट बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो आप याद रखो एक तारीख, कौन सी तारीख, सिर्फ एक तारीख। और इसमें क्या होता है ना, AFCAT एयरफोर्स ही कंडक्ट कराती है, तो इसमें ऐसा नहीं होता कि एयरफोर्स एक स्पेसिफिक डेट दे नोटिफिकेशन का, पर मंथ काफी हद तक सिमिलर होता है। तो बच्चे याद रखो कि अगर AFCAT 1 2025 का आपका नोटिफिकेशन आएगा तो that will come in the month of December. याद रखिएगा, that will come in the month of December. Understood हुआ? अच्छा, दिसंबर के कभी भी नोटिफिकेशन आएगा and you will be the first one to know कि नोटिफिकेशन कब आया, क्योंकि हम लोग आपको सबसे पहले जानकारी दे देंगे। पर इसका जो डेट, एग्जाम डेट होता है वो भी फिक्स नहीं होता। दिसंबर में नोटिफिकेशन आया तो इसका जो एग्जाम होता है वो होता है in the month of February, ठीक है। फेब की 12, 13, 14, 15, 20 या 21, 22, 23, कोई भी वीक के अंदर आपका एग्जाम हो जाएगा। अब बच्चों एक चीज जो मैं एम्फसाइज करूंगा, आपको रियलाइज कराऊंगा, समझाऊंगा एज अ बिग ब्रदर, बड़ा भाई के तौर पे, कि बच्चे जो बच्चा नोटिफिकेशन के समय जागेगा उसका कुछ नहीं होगा। आप बोलेंगे सर आप डीमोटिवेट क्यों कर रहे हैं बच्चों को, तो दिस इज रियलिटी, ये सच्चाई है बच्चे, क्योंकि मैं आपका सोच रहा हूं मेरिट इन होने का पूरा प्रोसेस। मैं ये नहीं कह रहा कि हाँ ठीक है आपका थोड़ा सा बेस होगा, दिसंबर में जागे तो दिसंबर जनवरी फरवरी मतलब ढाई महीने में AFCAT की तैयारी हो जाएगी। ये उनके लिए है जो बहुत ही एडवांस बच्चे होंगे। मैं एवरेज बच्चों की बात कर रहा हूं। एवरेज बच्चे जो होते हैं उनके लिए तैयारी करने का सही समय अभी है, दिसंबर वाला समय नहीं है, याद रखना। जो प्रिपरेशन, प्रिपरेशन का प्रोसेस होता है वो प्रोसेस होता है बच्चे अभी शुरुआत करने का। अभी देखो सितंबर है, सितंबर अक्टूबर नवंबर, आपके पास ढाई महीने पहले ही है दिसंबर आने से पहले, तो ढाई महीने में अपना प्रॉपर सारी चीजें कीजिए और इस एग्जाम को कम से कम पांच से छह महीने अच्छे से चाहिए to crack it at that level जहां पे आप सोचे कि रिकमेंड हो गया तो मेरिट इन भी हो जाऊंगा। क्योंकि आप नहीं समझते कि एग्जाम जो होता है इसके अंदर बच्चे कहते हैं सर कट ऑफ कितनी जाएगी। कट ऑफ तो बेटा आ, जैसे फॉर एग्जांपल 130 कट ऑफ भी जाती है, 140 भी जाती है, 150 कट ऑफ भी जाती है 300 में से, है ना। लेकिन जो बच्चे का बेनिफिट होगा वो तब होगा जब 130 कट ऑफ जाके भी बच्चा कितना स्कोर कर रहा है, 180 मार्क्स स्कोर कर रहा है, 190 मार्क्स स्कोर कर रहा है, बच्चा 200 मार्क्स स्कोर कर रहा है, 210 मार्क्स स्कोर कर रहा है। होते हैं ऐसे बच्चे। तो बच्चे मेक श्योर कि when you giving this exam AFCAT 1 2025, ऐसी मजबूत तैयारी करना जिसमें आपके 300 में से 180, 190, 200 मार्क्स स्कोर हो, तब जाके आपको एक अच्छा, अ, वो लगेगा कि यार अब तो AFSB का पूरा दम लगा के तैयारी करूंगा मैं, है ना। चलिए अब आगे चलते हैं बच्चे। ये तो हो गई exam date. Now this is another thing that is age limit. तो बच्चे ब्रांचेस हैं, flying branch and ground duty branch. इसके अंदर सिंपल बात है, 20 आपकी मिनिमम है, 24 आपकी मैक्सिमम है। यहां पे ग्राउंड ड्यूटी में 20 आपकी मिनिमम, 26 आपकी मैक्सिमम है, ठीक है। तो ये देख लो flying branch, ground duty branch. अच्छा, इसमें एक बात और भी है, ये तो हो गया एज की बात। दूसरी बात है कि क्वालिफिकेशन क्या है, है ना। Are you qualified enough to be a part of this? तो लेट्स सी, फ्लाइंग ब्रांच में तो 20 से 24 है, ग्राउंड ड्यूटी में 20 से 26 है। अब जो क्वालिफिकेशन है वो देख लेते हैं। तो फ्लाइंग ब्रांच के अंदर जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए कि एक बच्चा जो है वो क्लास ट्वेल्थ के अंदर, फ्लाइंग ब्रांच की बात कर रहा हूं, क्लास ट्वेल्थ के अंदर उस बच्चे के मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए, 50% मार्क्स होने चाहिए किसके अंदर बच्चे, 50% मार्क्स होने चाहिए किसके अंदर, मैथ्स के अंदर एंड फिजिक्स के अंदर, मैथ्स के अंदर एंड फिजिक्स के अंदर, ठीक है।
राइट? ये तो बात समझ आ गई। मैथ्स एंड फिजिक्स ईच के अंदर उसके 50 फीसदी कम से कम नंबर होने चाहिए। ये किसकी मैं बात कर रहा हूं? क्लास ट्वेल्थ की बात कर रहा हूं। और इसके साथ साथ आप ग्रेजुएट भी होने चाहिए। आप क्या होने चाहिए बच्चे? ग्रेजुएट भी होने चाहिए। और ग्रेजुएशन के अंदर ये जो ग्रेजुएशन होती है वो जैसे आप बीटेक कर रहे हैं तो चार साल की होगी, एमबीबीएस होंगे तो पांच साल की ग्रेजुएशन, और बीए बीएससी बीकॉम वाले जो होते हैं वो तीन तीन साल वाले होते हैं ग्रेजुएशन वाले। तो ग्रेजुएशन कर की हो विद मिनिमम तीन साल की डिग्री होनी चाहिए मिनिमम, मैक्सिमम चाहे पांच साल की हो कोई फर्क नहीं पड़ता। और उसमें भी आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स जो है वो होना चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। मतलब मैं एक बार आपको कंक्लूड कर दूं, फ्लाइंग ब्रांच में आप जाना चाहते हैं क्लास ट्वेल्थ में physics and chemistry, physics and maths आपका होना चाहिए और उसमें पचास नंबर कम से कम आपके फिफ्टी परसेंट आपके कम से कम फिजिक्स में हो, फिफ्टी परसेंट कम से कम आपके मैथ्स में हो। ये होगी क्लास ट्वेल्थ की कहानी। ग्रेजुएशन के अंदर आपके कम से कम साठ प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए आपके ग्रेजुएशन के अंदर। ये आपके पास एक क्वालिफिकेशन है। इसके अलावा आप बीई या बीटेक वाले बच्चे भी हो सकते हैं, तो आपके कम से कम कितने होने चाहिए? सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। कितने? सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। आगे चलते हैं, ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल वाले की बात करें तो इसमें आपके पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए बच्चे, fifty percent marks each in maths and physics, जो हमने फ्लाइंग ब्रांच में भी पढ़ा कि क्लास ट्वेल्थ के अंदर आपके कितने मार्क्स होने चाहिए, मैथ्स एंड फिजिक्स में कम से कम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए क्लास ट्वेल्थ में, और ग्रेजुएशन में आपके कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। यह हमने फ्लाइंग ब्रांच में भी पढ़ा था। इसके अलावा बच्चे ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल के अंदर आपको सिंपल ग्रेजुएट डिग्री चाहिए, किसी भी डिसिप्लिन के अंदर हो चलेगा, और उस ग्रेजुएशन डिग्री में कम से कम साठ फीसदी मार्क्स होने चाहिए। अब इसमें पहले ही फिल्टर बच्चे हो रहे हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है क्लास ट्वेल्थ में बच्चों ने फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट नहीं मैथ्स में आए होंगे, फिजिक्स में, तो वहां से बच्चा गया। दूसरी बार ग्रेजुएशन में बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके सिक्सटी परसेंट मार्क्स नहीं आते, तो वहां से बच्चा गया। लेकिन फिर भी कंपटीशन जो होता है फिल्टर होने के बाद भी काफी अच्छा होता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया ground duty technical and non technical. Subject क्या आते हैं, वही जॉग, सॉरी वही जनरल अवेयरनेस आएगा, more of a current based general awareness आएगा कि करंट, करंटली छः आठ महीने के करंट अफेयर्स में से ही आपके कुछ जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। इवन दो स्टैटिक जी के भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जनरल अवेयरनेस का, वहां से भी क्वेश्चंस पूछेंगे। इंग्लिश आएगी, मैथ्स आएगा, रीजनिंग आएगा। ये चार सब्जेक्ट आपको जो है AFCAT के अंदर आने वाले हैं, ठीक है। और ये चार सब्जेक्ट के जो सवाल होंगे वो सौ सवाल होंगे। एक सवाल तीन नंबर का होगा तो तीन सौ नंबर जो है आपके बनेंगे। तीन सौ में से आप अगर अभी सटीक तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो अभी से शुरू कर दो और 300 में से कम से कम टारगेट करो कि मैं 180, 190 मार्क्स लेकर आऊंगा, इससे कम मैं मार्क्स नहीं लेकर आऊंगा। दूसरी बात, अगर आप जाना ही AFCAT के माध्यम से चाहते हो तो it is all up to you. Otherwise जो AFCAT वाला बच्चा है वो CDS भी देता है, CAPF भी तैयारी करता है। तो आई वुड हाईली सजेस्ट इस तरीके से तैयारी करो जिससे CDS और CAPF और AFCAT तीनों निकले। पर ठीक है, ये आप अपनी तरफ से निकालेंगे कि कैसे मैं और बेहतर कर सकता हूं। मैं आपको सिखा नहीं पाऊंगा कि कैसे कैसे आप जो है तीनों के एग्जाम की तैयारी करोगे, बिकॉज इन तीनों एग्जाम की तैयारी के लिए समय सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो देना पड़ेगा, है ना। तो पहले आप क्या कीजिए, आपके ऊपर AFCAT की तैयारी कर लो अच्छे से, है ना, और AFCAT का 2-4 महीना अच्छे से एफर्ट लगाओ, पूरा दम लगा के एफर्ट लगाओ, जहां से आप AFCAT की तैयारी कर सकते हो। ठीक है बच्चे, is it clear to everyone? ठीक है, ओके राइट, ओके। नाउ यहाँ पे एक बच्चा, ए, बच्चे बहुत डाउट में रहते हैं, सर क्या मैं फाइनल ईयर में अप्लाई कर सकता हूँ AFCAT का? आप 100% कर सकते हैं, लेकिन फाइनल ईयर का मतलब क्या हो सकता है? Third year of your graduation, या फिर थर्ड ईयर ऑफ ग्रेजुएशन का मतलब क्या हुआ मेरे भाई कि जैसे 3 साल की डिग्री है तो उसमें जो लास्ट फाइनल ईयर होता है वो आपका, जैसे बीटेक की 4 साल की डिग्री है तो फोर्थ ईयर जो है आपका फाइनल ईयर है, ठीक है। अच्छा, इसमें एक और चीज जो मैं आपको क्लैरिटी दूं तो फाइनल ईयर वाला अप्लाई, अप्लाई कर सकता है। जब भी नोटिफिकेशन आएगा आपको बहुत अच्छे से क्लैरिटी से पता चल जाएगा, फाइनल ईयर वाला अप्लाई कर सकता है। एंड जैसे ही आप जो है ऑब्वियसली आप एयरफोर्स में जाएंगे, then you will be at this rank, flying officer, then flying flight lieutenant, squadron leader, wing commander, and जिंदगी जो है आपकी आगे बढ़ती रहेगी बहुत दमदार तरीके से। नाउ स्टूडेंट्स देखिए, we have the most affordable batch, और वो भी लाइव बैच जिसमें मल्टीपल लोग आपको पढ़ाएंगे फॉर श्योर। तो वो बैच अगर आप सब बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, adda247 की वेबसाइट में चले जाइए। adda247 की ये वेबसाइट है, India's largest vernacular learning platform है बच्चे। और इस वेबसाइट में जाके यहाँ पे ऑल कोर्सेज को सिलेक्ट कर लीजिएगा, डिफेंस, ठीक है, डिफेंस कर लिया सिलेक्ट। एप्लीकेशन में जाओ adda की तो वो भी बहुत अच्छा रहेगा, एप्लीकेशन से भी आप ऑल कोर्सेज में डिफेंस सेलेक्ट कर सकते हो। डिफेंस कर लिया सेलेक्ट, यहाँ पे आपने क्या किया, AFCAT सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, AFCAT किया। और ये है हमारा ब्रह्मोस का AFCAT 1.0 बैच। ये 3 सितंबर से शुरू है बैच, ठीक है, 3 सितंबर से, तो ज्यादा वक्त नहीं हुआ है बच्चे, आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। आ, मैं यही कहूंगा कि ये बैचेस में इतने सारे फैकल्टीज जब आपको पढ़ाते हैं तो डेफिनेटली अपनी अपनी एक्सपर्टीज में पढ़ाएंगे, तो आप जल्दी अपना सिलेबस कवर अप कर पाएंगे, ठीक है। इस बैच में मैंने अफोर्डेबिलिटी की बात की तो बाय नाउ करके ये बैच आपको कितने का मिलेगा, let me tell you why.
फाइव एट एट ये अप्लाई कर दिया, थर्टी ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज़ का मिलेगा, ट्वेंटी फोर हंड्रेड का। ये कोड लगाना मत भूलिएगा, ये मेरा कोड है। और इस कोड में आपको ई बुक्स मिलेंगी, ढाई सौ घंटों से ज़्यादा की क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लासेस मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपके पास जो है स्टडी प्लान, स्टडी प्लान को क्लिक कर लो और सारा का सारा कौन टीचर क्या पढ़ा रहा है, कौन सा टॉपिक पढ़ा रहा है, सब कुछ अवेलेबल है, सब कुछ अवेलेबल है। यहाँ पे ज़्यादातर आपका जो हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी है वो एक स्टैटिक जीके का पार्ट है, तो स्टैटिक जीके की भी क्लासेस हैं, यहाँ पे इंग्लिश की क्लासेस हैं, केमिस्ट्री की क्लासेस हैं, आ, सारी की सारी क्लासेस आपके सामने आपको देखने को मिल जाएंगी, सारी classes, every class is there, right. तो you all can join this batch. And yes, एक बच्चा कह रहा है सर महापैक, तो बच्चे आपने अगर महापैक लिया है तो आपने सबसे होशियारी वाली बात की है, क्योंकि डिफेंस ऑफिसर्स मेगा पैक जिसे हम महापैक भी कहते हैं, उसमें तो बच्चे अगर आप एनरोल हो जाते हो तो उसमें तो आपको आगे आने वाले एक साल जितना भी ड्यूरेशन का लोगे, जो भी कोर्सेज होंगे, जो भी बैचेस होंगे, सब आपको एक्सेस मिल जाएगा। तो महापैक भी ले सकते हो, जो बच्चा थोड़ा AFCAT, C D S, C A P F, देखो डिफेंस मेगा पैक है, इसको आप ले सकते हो। इसका प्राइस इतना ज़्यादा भी नहीं होता है, बाय नाउ कर लो, कोड लगा लो वाई फाइव एट एट, एंड इससे जो है आप तैयारी बहुत तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको बत्तीस सौ का पड़ेगा, विच इज़, मैं कहूँ तो लोग तो बहुत सारा पैसा चार्ज करते हैं इन चीज़ों को प्रोवाइड करने में। हम तो यूट्यूब पे भी बहुत ज़्यादा पढ़ाते हैं, लेकिन बस यही है कि यूट्यूब पे आप थोड़े से और वो हो जाते हो, निकम्मे टाइप हो जाते हो, नहीं पढ़ना नहीं पढ़ना। जब थोड़ा बहुत पैसा जेब से निकलता है तो शायद बच्चा सिंसियर ज़्यादा हो जाता है <laughs> तो इसीलिए, है ना। तो आ, सर गरुड़ एसएफ के लिए जाना हो तो एज एन ऑफिसर तो आ, एज क्या होती है? मुदित शुक्ला, अभी बिल्कुल मत सोच कि गरुड़ एसएफ में जाना है या फिर पैरा स्पेशल फोर्सेस में जाना है, ये मत सोचो। क्यों? क्योंकि अभी आपका जो फंडामेंटल है, आपका बेसिक है, वो ही पूरा नहीं हुआ है, है ना। जैसे ही आप फौज के अंदर कदम रखोगे वैसे ही आपको सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि गरुड़ में जाना है तो चार साल का सर्विस चाहिए पेरेंट बटालियन में, आपका जो एसीआर होना चाहिए बड़ा क्लीन होना चाहिए, फिटनेस लेवल जो है आपका दमदार होना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीजें होती हैं, तो वो आपको उसी टाइम पता चल जाएगी, वो आपको अभी सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। चलिए बस that's it from my side. I hope आपको सेशन पसंद आया होगा। सेशन पसंद आया तो यार थोड़ा लाइक वाइक कर लेना, है ना।